उत्तरी इस्राइल पर हिजबुल्ला के भीषण हमलों की वज़ा से इस्राइल दहला हुआ है हर मिनट हर घड़ी लेबनान से रॉकेट ड्रोन और मिसाइले इस्राइल पर दागी जा रहे हैं जिससे अब वहाँ तबाही मची हुई है और इस सब के बीच ऐसा माना जा रहा है कि शायद इस्राइल हिजबुल्ला का सफाया करने के लिए लेबनान पर आकरमण कर सकता है लेकिन इस खौफ के बावजूद हिजबुल्ला कमजोर नहीं पढ़ रहा है बलकि वह दो गुनी ताकत से इस्राइल पर हमला कर रहा है अब हिजबुल्ला ने एक वीडियो जारी किया है जिसमें कीरियत शमोना कफार सोल्ड और मरगैलियोट सेटल्मेंट पर बड़ा हमला करने का दावा किया गया है इसके अलाबा हिजबुल्ला ने मिसगाव अम और रामथा सैने चौकियो पर भी गोले वर्स है हिजबुल्ला के इस वीडियो में साब दिख रहा है कि कैसे एक लाउंचर में कई रॉकेट भर कर उन्हें एक आएक फायर किया जा रहा है हला कि वीडियो में आसपास के इलाके के धुनला किया गया है जिससे हमले वाले इलाके की गोपनियता बनी रहे और इस लॉंचर से एक बार में सैक्डो रॉकेट इसराइल की तरफ फायर किये जा रहे हैं इस हमले के अलावा हिजबुला ने मेटूला सैन इचोकी पर भी गोला बारूत से हमला किया है हिजबुला ने इसका एक वीडियो भी जारी किया है जिसमें हरियाली के बीच हिजबुला का एक लड़ा का ताबड़ तोड रॉकेट फायर कर रहा है और ये रॉकेट बॉर्डर पार इसराइल की सेन चोकियों पर बरस रहे हैं। इस हमले के लावा हिजबुला ने आईडियफ की रामीम बैरक्स पर भी रॉकेट प्रोपेल्ड ग्रेनेट से हमला किया है। हिजबुला का कहना है कि उसका ये हमला एकदम सटीक रहा और इस हमले के साथ ही हिजबुला ने खैलेट वार्डे इलाके में इसराइली सेनिकों के जमाबडे पर भी बंबारी की। यहाँ पर भी हिजबुला ने आईडियफ के उपर आर्पीजी दा गये हैं। आपको बता दे कि हिजबुला ने बरम जंगल के लाके और कफार शौबा की पहाड़ियों में रॉकेट हमले किये हैं। वहीं अल डेर साइट पर तो हिजबुला ने आईडियफ के जासूसी उपकरणों को भी हमले में तबाह कर दिया है। यहीं आईड़ियों को डेर से यहीं।